अब बात करेंगे ADANI WILMAR की, और ADANI WILMAR की आज आपको वीडियो बड़े अच्छे ढंग से समझनी है, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको जब समझाता हूँ वो फैक्ट के अनुसार ही समझाता हूँ। सबसे पहले तो ये समझो कि अडानी ग्रुप की तरफ से जब ये ऐलान हुआ कि वो अपनी हिस्सेदारी को बेच रहे हैं तो शेयर प्राइस गिरा। ये उस दिन से ही अडानी ग्रुप के अन्य शेयरों से अलग हो गया जब अडानी की तरफ से ये बयान आए कि वो अपनी हिस्सेदारी उचित मूल्य पर बेच सकते हैं अगर उन्हें मिला। ये उस दिन से अलग हो गया। उस दिन से इतना ज़्यादा शेयर गिर गया कि लोगों ने सोचा नहीं था। शायद 7 या 8 फरवरी को इसका आईपीओ आया था, उसके बाद से ये 3 महीने में, यानी फरवरी से, अ, 3 महीने के अंदर अप्रैल में ये करीब 780 रुपये पर शेयर पहुंचा। मैंने एक चीज़ आपको बताई थी कि जब भी आईपीओ के बाद शेयर बुलंदियों तक जाता है तो वो अपने में करेक्शन ज़रूर करेगा, क्योंकि वो अपनी जितनी भी चीज़ें बैलेंस शीट पर दिखाएगा वो तो 3 महीने बाद ही दिखाएगा ना, और 3 महीने में ये फरवरी से अप्रैल में ये पहुंच गया 780, तो वो जायज़ नहीं था। अब जब शेयर इसका जहां पर है, यहां पर ये जायज़ हो सकता है क्योंकि कंपनी के कई क्वार्टर हमारे सामने आ चुके हैं। तो इस नतीजे से जो 780-800 के इसके रेट थे वो जायज़ नहीं थे, ये आप समझ लेना पहले, ना। अभी भी लोग 600-700 में खरीद कर बैठे हैं, पाँच पाँच सौ में, पर मैंने कब खरीदा इसको ये आप सबको पता है, है ना। प्रॉफिट ही आ रहा वो आपको सबको पता है। तो वो चीज़ को हमें तलाश करनी पड़ेगी। जब आईपीओ के बाद शेयर भागता है तो उसके काफ़ी बुलंदी जब हो जाए तो उस शेयर को खरीदने से बचो, चाहे वो कोई सा ग्रुप का शेयर हो, उसे बचो उससे शेयरों से कि जो काफ़ी एकदम, जैसे भाई कोई 50 में हुआ स्टार्ट और वो 200 में पहुंच गया तो, तो 150 रुपये एक्स्ट्रा कौन देगा? उसे टहलने दो ना भाई, उसे आने तो दो एक, एक रणनीति पे। तो एक कारण इसका ये भी था कि ये गिरावट कर रहा था आईपीओ के माध्यम। दूसरा पहला कारण कौन सा था? अडानी ने जब ये ऐलान किया कि वो इसमें से हिस्सेदारी बेच रहे हैं, और हम हैरान हो गए कि एफएमसीजी में ADANI WILMAR की खाद्य तेल में जो हिस्सेदारी है भारत में 20% में अग्रणी है। खाद्य तेल में चावल हो गया, आटा हो गया, अन्य प्रकार की दालें हो गई, चीनी हो गई, उसमें ये वर्क करता है। इतना बड़ा ये कंपनी का ग्रुप का शेयर है ये, है ना। दूसरा, एफएमसीजी जो प्रोडक्ट होते हैं उनकी डिमांड ज़्यादा रहती है, उन्नत की तरफ रहती है कि खाना सबको ज़रूरी है, तो उस रणनीति से भी आपको इसको देखना है। अडानी की तरफ से जब ये बयान आया कि उन्होंने अपनी हिस्सेदारी को उचित मूल्य पर ना मिलने की वजह से ठंडे बस्ते पर रखा, तो इसका मतलब क्या था कि वो अपनी हिस्सेदारी को बेच भी सकते हैं, नहीं भी बेच सकते हैं। तो वहाँ से मेरे अंदर एक पॉजिटिव संकेत निकले। ADANI WILMAR की मना करने से कि हम इस कंपनी के अंदर होल्डिंग नहीं बेचेंगे तो ये रॉकेट और ज़्यादा बनेगा। अगर ADANI WILMAR जी ने ये कहा कि इसमें से हम बेच रहे हैं अपनी हिस्सेदारी, तो ये फिर गिरेगा, पर गिरने के बाद इसके वो वजूद खत्म नहीं होंगे जो बाजार की हिस्सेदारी के साथ 20% खाद्य तेल में है और देश क्या विदेशों में भी निर्यात की चीज़ों के साथ आगे बढ़ता है, है ना। कंपनी 1999 में करीब करीब अडानी इंटरप्राइजेस और, अ, विल्मर ग्रुप जो है, इंटरनेशनल ग्रुप जो है सिंगापुर, दोनों का ज्वाइंट वेंचर था ये। मैंने आपको कहा था ना कि अडानी इंटरप्राइजेस की काफ़ी कारोबार थे जो बाद में अलग हुए हैं, तो उनका एक ज्वाइंट वेंचर है एक बड़े ग्रुप का और इंडिया के ग्रुप के बड़े ग्रुप का। तो ये आगे की प्रगति के लिए बेस्ट है, पर पेंच जो फंसा हुआ है कि अडानी ग्रुप इसके अंदर से कभी भी निकल सकता है, तो वो एक प्रॉब्लम इसके अंदर चल रही है। फिर भी अगर इसका हम विस्तार देखें, काम देखें, वो सर बहुत बेस्ट है, ये आप समझ लेना। सर दिसंबर 2023 की कंपनी की अगर हम सेल्स देखें तो उसने करीब 12,828 करोड़ की, सर 12,828 करोड़ की सेल्स करना ये अपने आप में अचंभित नहीं है कि एक एफएमसीजी का कंपनी का शेयर और वो जो इसमें से अडानी निकल रहे हों और वो इतनी सेल कर रहा और अडानी निकल रहे हों उसके अंदर से, कुछ अजीब सी नहीं होती चीज़ें। फिर भी 12,828 करोड़ रुपए की इन्होंने सेल्स की और करीब करीब 201 करोड़ रुपए की कंपनी ने, अ, प्रॉफिट किया था, है ना। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताऊं, मैं आपको फिर कह रहा हूं, आईपीओ के बाद भागा था, वो एक्चुअल चीज़ें नहीं थी इसकी, एक्चुअल चीज़ें अब हैं इसकी। जब इसने 201 करोड़ का प्रॉफिट किया, ये तब किया जब इसने पिछले दो क्वार्टर यानी क्वार्टर वन क्वार्टर टू लॉस प्रस्तुत किया था। जब इसकी सेल्स और इसका प्रॉफिट आया तो ADANI WILMAR के अंदर की आवाज़ आई कि एक और कंपनी अपना विस्तार करेगी, अलग-अलग चीज़ों के साथ आगे जाएगी और कंपनी गांव की तरफ भी अपने विस्तार को बढ़ाएगी। तो ये आपको समझना है, इसने दो बार लॉस करके प्रॉफिट किया। अब इसका जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा मेरे लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद से इसकी और प्रतिक्रिया बनेगी। ध्यान रहे सर, कंपनी के पास रिजर्व जो है करीब सात हज़ार सात हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़ का रिजर्व और कंपनी के पास जो, अ, कर्जा है वो करीब तीन हज़ार आठ सौ चौंतीस करोड़ का है। तो रिजर्व ज़्यादा है, कर्जा कम है और कंपनी बेस्ट प्रोडक्ट बनाती है। कैश फ्लो अगर देखें तो मार्च 2023 का वो भी सही है। ऑपरेटिंग एक्टिविटी से इन्होंने काफ़ी पैसा भी डाला है पिछले, अ, साल 2000 मार्च 23 में, जो करीब छः सौ तिरसठ करोड़ का था। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से करीब 524 करोड़ रुपए भी इन्होंने कमाए हैं, है ना। और तीसरा जो है फाइनेंसिंग एक्टिविटी, यानी कि क्या ये अपने कर्ज को कम कर रहे हैं, तो हाँ इन्होंने अपनी रीपेमेंट और इंटरेस्ट पेड भी किया है जो करीब 919 करोड़ रुपए करीब का है, और भी इसमें जुड़े हुए होंगे तो 919 करोड़ रुपए कंपनी अपने कर्ज को भी उतार, तो कंपनी, अ, अपनी ऑपरेटिंग एक्टिविटी को जोड़ रही है, कमाकर पैसा लगा रही है। दूसरा अदर चीज़ों से, इन्वेस्टिंग की चीज़ों से पैसा कमा रही है। तीसरा अपने कर्ज को कम करती जा रही है। तो ये पॉजिटिव लग रहा है ना। बस एक ही चीज़ इसके अंदर हमें टेंशन दे रही है कि अडानी निकल ना जाए। तो सर अडानी निकल भी जाएंगे तो सेल्स देख लो, अडानी निकलने के बाद तीन चार दिन ही गिरावट हो सकती है, मैं कह रहा हूँ पाँच दिन हो सकती है। आज की तेज़ी है इसलिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ मैं, तो तब बना रहा था जब वीडियो इसके शेयर गिरते जा रहे थे और तब मैं इसकी विशेषता आपको समझा रहा था। तो सर अडानी और विल्मर ग्रुप की करीब तिरालीस पॉइंट चौरानवे परसेंट की बराबर बराबर हिस्सेदारी, यानी तिरालीस पॉइंट चौरानवे परसेंट अडानी और तिरालीस पॉइंट चौरानवे परसेंट विल्मर इंटरनेशनल ग्रुप की हिस्सेदारी है। तो विल्मर इंटरनेशनल जो है ये भी अपने आप में बहुत बड़ा ग्रुप है। कभी इसकी विकीपीडिया देख कर आना आप, तब आपको पता लगेगा, है ना। दूसरा विल्मर इंटरनेशनल की एक कंपनी हो रहा है रेणुका शुगर, वो भी आपको समझ कर चलना पड़ेगा। तो आगे की रणनीति बहुत चीज़ों के साथ बनती है, वजूदों के साथ। चार्ट की एनालाइज करके तो आज आज ही पैसा कमाने की चीज़ें आती हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, डेली चार्ट की एनालाइज करके आप डेली का पैसा कमा सकते हो, कमा सकते हो, लेकिन बीते कई वर्षों का चार्ट देखकर आप आगे की रणनीति बना सकते हो, क्योंकि वो चीज़ें बीत गई, उस चीज़ों में क्या-क्या चीज़ें हुई थी, फिर बैलेंस शीट देखो, तो आगे के व्यू आपके कैसे बन रहे हैं, काम के प्रति बन रहे हैं या फिर फेयर प्राइस के प्रति बन रहे हैं, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। देखो सर, एक न्यूज़ मुझे अभी मार्च की देखने को मिली है, मैं उसे फिर से बता दूं कि अडानी ग्रुप जो है मसाले के क्षेत्र पर भी उतरना चाह रहा है। हमारा देश यानी कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा मसाले का निर्यातक है, यानी कि यहाँ से बाहर भेजता है, है ना, एक्सपोर्ट करता है। दूसरा आपको समझना पड़ेगा कि अडानी ग्रुप क्या भाप रहा है, कि यहाँ पर जो कंपनियाँ हैं, इस तरीके की मसाले वाली कंपनियाँ हैं, अलग-अलग जो कंपनियाँ हैं, उसमें कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जो, जो कोई देश का सच्चा राष्ट्रीय खिलाड़ी नहीं है, यानी जाना माना नहीं है, तब भी उनकी बाजार की जो हिस्सेदारी है साठ परसेंट से ज़्यादा है। जो अलग-अलग अपने ब्रांड से मसाला बेचते हैं वो साठ परसेंट से ज़्यादा हैं। और देखने को ये मिलेगा एवरेस्ट मसाला हो गया, एम डी एच हो गया, हाँ ये हैं थोड़े जो सुपरमार्केट में इनके मसाले मिलते हैं, बल्कि साठ परसेंट के जो हैं अन्य ब्रांड हैं, जो अन्य छोटी-मोटी कंपनियां हैं, जो एक, अ, ऐसा नाम है जिसे कोई ज़्यादा जानता नहीं, फिर भी उनका माल ज़्यादा बिकता है। तो अडानी ग्रुप क्या कर रहा है, इस तरीके के ब्रांड का अधिग्रहण करने की सोच रहा है जिनका सुचारू रूप से काम है। बहुत बड़ी न्यूज़ बता रहा हूँ, क्यों? क्योंकि इसे मसाले में भी नंबर वन बनना है। कोई नहीं बताएगा आपको ये चीज़ें। ये छोटी-छोटी कंपनियों का अधिग्रहण करने की चीज़ें आपको आगे देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये भारत के बीस अरब मसाले के बाजार की जो स्थितियां हैं उसके अंदर प्रवेश करना चाह रहा है। और एक एनालाइज के थ्रू आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि अगले चार साल में बीस अरब से करीब, तो अग, अगले चार वर्षों में बाजार का आकार बढ़कर करीब कितना हो जाएगा, छत्तीस अरब डॉलर का। अभी कितना है, बीस अरब डॉलर का है। तो ये मसालों में भी अपनी चीज़ें देख रहे हैं।
भैया ये नहीं कहूँगा कि शेयर अच्छा है या ख़राब है, मैं आपको जो चीज़ समझा रहा हूँ वो आपको समझ में आनी चाहिए। मैं इसलिए कह रहा हूँ मेरी वीडियो को आप बिल्कुल इत्मीनान से देखा करें। रात को इसलिए डालता हूँ, मैं दिन में भी डाल सकता हूँ, है ना, पाँच छः बजे करीब भी। रात को इसलिए डालता हूँ क्योंकि काफ़ी लोग वर्क करके घर पे आठ नौ बजे करीब आते हैं, इसलिए मैं रात के टाइम ये वीडियो डालता हूँ ताकि आप जब समझें तो आपको वो चीज़ें समझ में आए जो लोग कई वीडियो बनाकर गुमराह कर देते हैं। शेयर भागा नहीं, वीडियो बना दी, समझ में आ नहीं रहा है ना। तो ये मसाले वाली चीज़ें समझ में आ गई। इस क्षेत्र के अंदर भी प्रवेश करने की स्थितियों में ADANI WILMAR आ रहा है। बस आपको रिएक्ट ये करना है कि जब अडानी ग्रुप के साथ ये चीज़ें हमें समझ में आए कि जब उन्हें क्लीन चिट मिले या फिर अडानी ग्रुप हमें कहे कि भाई मैं इसे आगे नहीं बेच रहा हूँ या बेच रहा हूँ, तो उस पर भी ये शेयर रिएक्ट करेगा। तो मुझे तो ये पॉजिटिव सर लग रहा है, मैं आपको बता दूँ।